Hello guys, welcome back to another video. मेरा नाम है Devansh और आज इस वाली वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि गाइस अगर आपके NOTIFICATION में एक जो NOTIFICATION आई है वो स्टक हो गई, जो कि है ऑफलाइन Speech रिकॉग्निशन data की, जो कि डाउनलोड भी नहीं हो रहा है, उसमें लिखा हुआ है Waiting for connection, या फिर वो डाउनलोड हो रहा है तो वो बार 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 आपका वो NOTIFICATION में आते जा रहा है। तो कैसे आप इस Problem को ईजिली Fix कर सकते हैं, आज इस वाली वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखना। वीडियो आपको पसंद आती है तो लाइक कर देना और चैनल को SUBSCRIBE कर देना। तो गाइस सिंपली आपको क्या करना है, आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स पर चले जाना है। सेटिंग्स पर जाने के बाद आपको यहाँ पर ढूंढना है Google। Google ढूंढने के बाद थोड़ा सा गाइस आप नीचे जाओगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग for Google ऐप्स, तो आपको इस पर टैप करना है। यहाँ पर आने के बाद गाइस आपको सर्च असिस्टेंट एंड वॉइस पर चले जाना है और यहाँ पर गाइस आपको एक ऑप्शन मिलेगा वॉइस करके, तो आपको इसे ओपन कर लेना है। यहाँ पर गाइस आपको देखिए एक ऑप्शन मिलेगा offline speech recognition manage download languages, तो आपको इस पर टैप करना है और यहाँ पर आपको इस वाले सेक्शन पर आ जाना है, ऑल वाले सेक्शन पर, और देख लेना है गाइस कि कौन सी लैंग्वेज में डाउनलोड में इशू आ रहा है। जैसे काफ़ी सारे लोगों को English यूके वाले में इशू आ रहा था, तो आपको सिंपली इस पर टैप करना है और ये डाउनलोड वाले बटन पर टैप कर देना है सिंपली, ठीक है। इसके बाद गाइस आपको क्या करना है, आपको ये ऑटो Update वाले सेक्शन पर जाना है और डू नॉट Update लैंग्वेजेस पे सिलेक्ट कर देना है। इतना करने के बाद गाइस जो भी आपकी Problem है वो ईजिली Fix हो जाएगी। और ये देखिए यहाँ पर वो जो डाउनलोड नहीं हो पा रहा था, जैसे English यूके में बहुत सारे लोगों को Problem आ रही थी, तो वो ईजिली डाउनलोड भी हो गई। और ये जो गाइस आपके जो NOTIFICATION में जो स्टक हो गया था, जो एक NOTIFICATION वो Downloading का और या फिर Waiting for connection का, बेसिकली offline speech recognition data, तो वो भी हट जाएगा ईजिली। तो गाइस इस तरीके से आप इस वाली जो NOTIFICATION में जो ये स्टक हो गया था उसे हटा सकते हो। अगर आपको ये वाली वीडियो पसंद आई हो तो इस वाली वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को SUBSCRIBE कर देना और मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys for watching, bye bye.